पहले से बीपीएससी ऑफिस में अधिकारी हैं जो धांधली सेटिंग में संलिप्त रहते हैं, भ्रष्टाचार में संलिप्त, उन लोगों ने सलाह दिया होगा। पर्सेंटाइल या नॉर्मलाइजेशन में क्या होता है ना कि उसमें कुछ एक जो है फार्मूला नहीं है।
हम्म।
जिस भर्ती आयोग को जो मन होता है अपने अनुसार वो फार्मूला तय कर लेते हैं कि कैसे लागू करना है, और अभ्यर्थियों को कुछ पता नहीं चलता है।
अच्छा।
और किसी को ज़्यादा मार्क्स है फिर भी वो फेल कर गया, कम मार्क्स है वो पास कर जाता है। तो इसमें कुछ पता ही नहीं चलेगा अभ्यर्थियों को कि क्या हुआ नहीं हुआ।
हम्म।
तो ये धांधली सेटिंग का एक रास्ता है, नया रास्ता है।
हम्म। आपको आयोग पर भरोसा नहीं है? आयोग में चेयरमैन है और सदस्य हैं, किसी पर भरोसा छात्र नेता को नहीं है?
तो बीपीएससी ऑफिस के अंदर के ही तो कुछ लोग शिक्षा माफियाओं से मिले हुए हैं। एक भी शिफ्ट में अगर परीक्षा होती है और उसमें भी अगर अलग अलग क्वेश्चन रहेगा तो भी उसमें धांधली हो जाएगी। अपने लोगों को इजी क्वेश्चन दे देंगे, पहले बता देंगे तो उसमें पेपर लीक का मामला भी नहीं आएगा। तो इसलिए किया जा रहा है।
हम्म।
सिविल सेवा की परीक्षा है भाई, आप उसका थोड़ा सा तो रखिए ध्यान।
हम्म।
और ये नौटंकी किया जा रहा है सबका ध्यान भटकाने के लिए और अपने लोगों को सेट करने के लिए। शिक्षा माफियाओं का जो बड़ा गिरोह है, जिसमें पटना के कुछ कोचिंग शिक्षक हैं, इसके अलावा कुछ आईएएस आईपीएस अधिकारी हैं, कुछ नेता हैं, इन लोगों का जो गिरोह है, छोटा छोटा सेटर को तो छोड़ दीजिए, संजीव मुखिया या डॉक्टर शिव कुमार, ये सबको तो छोड़ दीजिए, तो छोटा छोटा है।
हम्म। हम्म।
इसके ऊपर जो बड़ा बड़ा है उन लोगों का खेल है ये। 2022 में आपको 6 लाख संख्या ज़्यादा लग गया, 6 लाख ही संख्या ज़्यादा थी, अभी कह रहे हैं 15 लाख संख्या ज़्यादा होगी, 12 लाख ज़्यादा होगी।
हम्म।
अगर आप 10 लाख, 7 लाख, 8 लाख, 9 लाख स्टूडेंट्स का परीक्षा नहीं ले सकते एक शिफ्ट में, तो माफ कीजिए हुजूर, आप उस पद पे बने के लायक नहीं है। ट्विटर अकाउंट बंद कराने के लिए साइबर थाना में आवेदन दिया बीपीएससी ने।
बीपीएससी ने दिया है।
हाँ, बीपीएससी ने। और उसमें क्या आरोप लगाया है कि Dilip कुमार।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, इन दिनों बिहार लोक सेवा आयोग काफी ज्यादा चर्चा में चल रहा है, क्योंकि बिहार के इतिहास में सिविल सर्विस में सबसे बड़ी बहाली का नोटिफिकेशन आयोग की तरफ से जारी कर दिया गया। उन्नीस पदों की बहाली है सत्रहवीं बीपीएससी की, लेकिन नोटिफिकेशन आने के साथ ही विवाद भी खड़ा हो चुका है। ये वही विवाद है जो इसके पहले भी एक बार गरमाया था, बाद में नीतीश कुमार के हस्तक्षेप के बाद ये मामला ठंडा हुआ था, लेकिन एक बार फिर से जब नोटिफिकेशन सत्रहवीं बीपीएससी का आया तो अभ्यर्थी थोड़े चिंतित हो गए हैं। एक तरफ बम्पर बहाली की जो खुशी उनके चेहरे पर थी, नोटिफिकेशन में कुछ कही गई बातों ने उनके सामने असमंजस की स्थिति पैदा कर दी है। विस्तार से समझने के लिए हमारे साथ छात्र नेता Dilip कुमार हैं, इनसे ही जानेंगे। एक तरफ जहां उन्नीस पदों की बहाली आई है, वहीं दूसरी तरफ अभ्यर्थी पर्सेंटाइल को लेकर थोड़े नाराज हो गए हैं। क्या है, क्या कुछ खबरें हैं?
देखिए, सबसे पहले तो जो सिविल सेवा के क्षेत्र में बिहार में सबसे बड़ी बहाली अभी तक की आई है, उसके लिए हम नीतीश कुमार जी को धन्यवाद देते हैं कि एक रिकॉर्ड बनाया है उन्होंने, इसके लिए धन्यवाद देते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा विवादास्पद, सबसे अधिक विवादास्पद बहाली ये ना हो, इसका भी ख्याल रखे सरकार और बीपीएससी। और जब पर्सेंटाइल के मुद्दे पे 2022 में महा आंदोलन हुआ था पटना में और दिल्ली में, नीतीश कुमार जी ने हस्तक्षेप किया और नीतीश कुमार जी के आदेश के बाद पर्सेंटाइल वापस लिया बीपीएससी ने और एक शिफ्ट में परीक्षा कराई गई। बीपीएससी उस समय भी चाहती थी सड़सठवीं बीपीएससी की पुनर्परीक्षा के समय कि हम दो शिफ्ट में परीक्षा करवाएं और पर्सेंटाइल लागू करें, लेकिन उस समय हम लोगों ने जबरदस्त विरोध किया, आंदोलन हुआ, तो नीतीश कुमार जी ने आदेश दिया कि भाई एक शिफ्ट में परीक्षा होगी, पर्सेंटाइल लागू नहीं होगी।
उस समय अध्यक्ष कौन थे?
उस समय अतुल प्रसाद जी अध्यक्ष थे, वो भी नए नए उस समय भी आए थे। और अभी भी देखिए दो साल बाद जो नए नए चेयरमैन आए हैं तो ये भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। और ये ऐसा हमको लग रहा है कि उस समय भी अतुल प्रसाद को जो पहले से बीपीएससी ऑफिस में अधिकारी हैं, जो धांधली सेटिंग में संलिप्त रहते हैं, भ्रष्टाचार में संलिप्त, उन लोगों ने सलाह दिया होगा और उनकी सलाह पे अतुल प्रसाद जी ने ये किया। और अभी भी देखिए, अभी भी वो लोग मौजूद है बीपीएससी ऑफिस के अंदर, और अभी भी वैसे लोगों के सलाह पर जो शिक्षा माफिया एक तरह से कह लीजिए हैं और भ्रष्टाचार में संलिप्त रहते हैं, पेपर लीक में संलिप्त रहते हैं, उन लोगों की सलाह पर मुझे ऐसा लग रहा है, उन लोगों की सलाह पर बीपीएससी अब पर्सेंटाइल और दो शिफ्ट में परीक्षा की बात कही जा रही है।
क्या क्या ये बात नोटिफिकेशन में है?
दो शिफ्ट में परीक्षा की बात तो है कि दो शिफ्ट लिया जा सकता है, तो ये क्यों आई बात?
हम्म
कैसे आपको पता है? पहले बीपीएससी को कैसे पता है कि 12 लाख 15 लाख फॉर्म गिर जाएगा? भाई जो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में या फिर ऐसे भी बोल रहे हैं कि भाई 10 लाख 12 लाख फॉर्म गिर जाएगा, तो 10 लाख 12 लाख का आप एग्जाम एक शिफ्ट में नहीं ले सकते हैं। कौन सी बात, 50 लाख फॉर्म तो नहीं गिर रहा है, 20 लाख फॉर्म गिर जाए तब आप ये बात सोचिएगा, 20 लाख फॉर्म गिर जाए, भरा जाए, तब आप सोच सकते हैं कि क्या करना है। लेकिन जब तक 10 लाख 12 लाख की संख्या तो आराम से आप एक शिफ्ट में परीक्षा करा सकते हैं। तो ये बहानाबाजी नहीं। आप 6 लाख भी जब था तब भी आप कह रहे थे कि बहुत बड़ी संख्या है, परीक्षा नहीं करवा पाएंगे, और आप आप 10 लाख 12 लाख को भी कर रहे हैं बड़ी संख्या, तो आप खुद बताइए ना कि 10-12 लाख संख्या बड़ी है या 6 लाख बड़ी है। आप 6 लाख को भी बड़ी संख्या बता रहे थे।
अच्छा, ये बताइए कि अभ्यर्थियों को पर्सेंटाइल से दिक्कत क्या है? सबसे बड़ा सवाल तो यही है, क्योंकि कई और परीक्षाएं अभी हाल ही में संपन्न हुई है जो चार चार पाँच पाँच शिफ्ट में ली गई हैं, तो फिर बीपीएससी में दो शिफ्ट में परीक्षा लेने में दिक्कत क्या है?
देखिए, बीपीएससी सिविल सेवा की हम लोग बात कर रहे हैं, सिविल सेवा परीक्षा की, तो यूपीएससी में तो पर्सेंटाइल लागू नहीं है, और यूपीएससी में जो रहता है उसी तरह लगभग अन्य जो राज्य हैं देश के, उन राज्यों में सिविल सेवा में लगभग उसी आधार पर सब कुछ चलता है, लागू किया जाता है। तो यूपीएससी में तो पर्सेंटाइल लागू नहीं है, पूरे देश भर में परीक्षा होती है, एक शिफ्ट में परीक्षा होती है। ऐसा तो नहीं कि एक ही विषय के लिए, एक ही पेपर के लिए अलग अलग क्वेश्चन दिया जाता है या अलग अलग शिफ्ट होता नहीं होता है, और पर्सेंटाइल लागू नहीं है, तो फिर बीपीएससी को क्या दिक्कत है भाई? बीपीएससी क्यों ऐसा करना चाह रही है? असल दिक्कत यह है, जहां पहले से पर्सेंटाइल लागू वहां भी पर्सेंटाइल और नॉर्मलाइजेशन को हटाने की मांग हो रही है, और कई बोर्ड ने तो हटा दिया है नॉर्मलाइजेशन और पर्सेंटाइल को, बहुत जगह सेंट्रल लेवल पे भी हुआ है।
हम्म। हम्म।
अब अभ्यर्थियों ने मुझे बताया वहां से पर्सेंटाइल नॉर्मलाइजेशन को हटा दिया गया, और जहां भी लागू है वहां भी हटाने की मांग हो रही है। पर्सेंटाइल या नॉर्मलाइजेशन में क्या होता है ना कि उसमें कुछ एक जो है फार्मूला नहीं है, जिस भर्ती आयोग को जो मन होता है अपने अनुसार वो फार्मूला तय कर लेते हैं कि कैसे लागू करना है, और अभ्यर्थियों को कुछ पता नहीं चलता है।
हम्म। अच्छा।
और किसी को ज़्यादा मार्क्स है फिर भी वो फेल कर गया, कम मार्क्स है वो पास कर जाता है, तो इसमें कुछ पता ही नहीं चलेगा अभ्यर्थियों को कि क्या हुआ नहीं हुआ।
हम्म।
तो ये धांधली सेटिंग का एक रास्ता है, नया रास्ता है, यही बीपीएससी कर रही है।
हम्म। हम्म।
उस समय भी सड़सठवीं का देखिए पेपर लीक हुआ था, उसके बाद पुनर्परीक्षा में अचानक से पर्सेंटाइल और दो शिफ्ट की बात हो गई।
हम्म।
और इस बार सत्तरवीं बीपीएससी में दो सौ एसडीएम का सीट है, एक सौ छत्तीस शायद डीएसपी का है, और भी सीट ज़्यादा है, और उन्नीस सौ से ज़्यादा दो लगभग दो हज़ार सीट हो जाएगा, हो सकता है बढ़ भी जाए जैसा लग रहा है, तो लगभग दो हज़ार सीट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्नीस सौ सत्तावन पे वैकेंसी आई है ना अभी, दो हज़ार लगभग सीट हो ही जाएगा।
हम्म।
तो इसमें शिक्षा माफिया, परीक्षा माफिया जो है, और वो लोग निगाहें पहले से टिकाए हुए थे, उन लोगों को पहले से पता चल जाता है कि दो सौ एस डी एम आने वाला है, तो वो लोग इसमें अब धांधली सेटिंग में लग गए हैं कि किस तरह से रास्ता निकाला जाए, सेफ रास्ता।
हम्म। नहीं, चलिए चलिए, शिक्षा माफिया जो है वो इसमें लग गए हैं, समझ में आता है। आपको आयोग पर भरोसा नहीं है? आयोग में चेयरमैन है और सदस्य हैं, किसी पर भरोसा छात्र नेता को नहीं है?
तो बीपीएससी ऑफिस के अंदर के ही तो कुछ लोग शिक्षा माफियाओं से मिले हुए हैं, परीक्षा माफियाओं से मिले हुए हैं, इसलिए तो बीपीएससी पे भरोसा नहीं है ना।
हम्म।
नहीं तो शिक्षा माफिया या परीक्षा माफिया जो बाहर का है, बीपीएससी ऑफिस के बाहर का, उसकी क्या औकात की पेपर लीक करा लेगा, उसकी क्या औकात की सेटिंग करा लेगा, संभव ही नहीं है। लेकिन चूंकि बीपीएससी ऑफिस के अंदर कुछ अधिकारी कर्मचारी हैं, अभी भी, पहले भी थे अभी भी है, एक दो लोग तो बाहर हुए हैं, लेकिन कुछ लोग अभी भी है जो धांधली सेटिंग पेपर लीक में संलिप्त रहते हैं, और वो लोग अभी भी हैं, तो उन लोगों के रहते कैसे परीक्षा सही से होगी? और जब पर्सेंटाइल लागू किया जाएगा दो शिफ्ट में परीक्षा, तो उसमें खुलेआम धांधली होगी। अपने लोगों को क्वेश्चन कौन सा सेट देना वो पहले तय हो जाएगा। जब एक भी शिफ्ट में अगर परीक्षा होती है और उसमें भी अगर अलग अलग क्वेश्चन रहेगा तो भी उसमें धांधली हो जाएगी। अपने लोगों को इजी क्वेश्चन दे देंगे, पहले बता देंगे, तो उसमें पेपर लीक का मामला भी नहीं आएगा। तो इसलिए किया जा रहा है।
हम्म।
और सिविल सेवा में डेढ़ सौ का डेढ़ सौ प्रश्न जो है सभी अभ्यर्थियों को एक समान मिलना चाहिए, अलग अलग क्वेश्चन भी नहीं कि, कि एक शिफ्ट में परीक्षा करा रहे हैं और उसमें अलग अलग क्वेश्चन दे दिया, ऐसा भी नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
सिविल सेवा की परीक्षा है भाई, आप उसका थोड़ा सा तो रखिए ध्यान।
हम्म।
और ये नौटंकी किया जा रहा है सबका ध्यान भटकाने के लिए और अपने लोगों को सेट करने के लिए। शिक्षा माफियाओं का जो बड़ा गिरोह है, जिसमें पटना के कुछ कोचिंग शिक्षक हैं, इसके अलावा कुछ आईएएस आईपीएस अधिकारी हैं, कुछ नेता हैं, इन लोगों का जो गिरोह है, छोटा छोटा सेटर को तो छोड़ दीजिए, संजीव मुखिया या डॉक्टर शिव कुमार, ये सबको तो छोड़ दीजिए, तो छोटा छोटा है, इसके ऊपर जो बड़ा बड़ा है उन लोगों का खेल है ये।
हम्म। हम्म।
और ये खेल रचा गया है कि पर्सेंटाइल और दो शिफ्ट की परी, दो शिफ्ट में परीक्षा कराकर लोगों को पता ही नहीं चलने दे और पीटी में ही मेरिट वाले को बाहर कर दे।
हम्म।
जैसा कि देखिए टीआरई थ्री में, टीआरई थ्री में हमने अगस्त में ही कहा था कि आंसर की जारी करने में इतना लेट क्यों हो रहा है, कहीं आंसर की के नाम पे कोई खेल तो नहीं होगा, कुछ गलत आंसर तो नहीं दिया जाएगा। अभी देखिए टीआरई थ्री का आंसर की जो फाइनल आंसर की जारी हुआ, कुछ कुछ क्वेश्चन का आंसर गलत दिया गया है, तो अब इससे क्या होगा कि जो सही आंसर दिए हैं मेरिट वाले वो बाहर हो जाएंगे, अधिकतर लोग बाहर हो जाएंगे, एक नंबर से भी हजारों लोग बाहर हो जाते हैं।
हम्म।
तो सिविल सेवा में सत्तरवीं में भी कहीं ऐसा भी खेल ना हो, एक तो पर्सेंटाइल के नाम पे खेल करने की कोशिश है, दो शिफ्ट में परीक्षा के नाम पे खेल, और हो सकता है आंसर की के नाम पर भी खेल होगा, कुछ क्वेश्चन का आंसर कहीं गलत ना सेट कर दीजिए, जैसा कि इनका पिछला रिकॉर्ड रहा है सड़सठवीं में गलत आंसर, अब देख लीजिए चौसठवीं में गलत आंसर,
नहीं तो फिर तो आयोग तो आपत्ति मांगता है इस पर।
तो आपत्ति देने के बाद भी तो सुधार नहीं हुआ ना, यही तो दिक्कत है, आपत्ति देने के बाद भी सुधार नहीं हुआ।
हम्म।
ऐसा ऐसा क्वेश्चन का आंसर गलत दिया गया जिसका कि कोई मतलब कह भी नहीं सकते, जहां होता है कुछ विवाद है, विवादास्पद है या द्विअर्थी है या थोड़ा घुमा फिरा के उसमें आपको कुछ कह, लेकिन सीधा क्वेश्चन है कि बिहार की राजधानी कहाँ है।
हम्म।
अगर कोई स्टूडेंट पटना दिया है और कोई रांची दिया है तो इसमें कोई विवाद हो सकता है क्या कि बिहार की राजधानी कहाँ है, पटना है।
हम्म। नहीं, बिल्कुल नहीं। हम्म।
अब उसको आप नहीं मानिएगा, आपने उदाहरण के तौर पर ये दिया, तो फिर तो इसका क्या जवाब दिया जाए।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए मैं कह रहा हूँ किताब की हूबहू लाइन पूछा गया है, कहीं हूबहू चीज मिल रहा उसको नहीं माना जा रहा, तो क्या कहिएगा आप। यही बीपीएससी है ना, चौसठवीं में क्या कहा था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बाबू वीर कुंवर सिंह कहाँ सम्मिलित हुए, पटना आंसर दिया था, पटना दिया, दुनिया के किसी किताब में नहीं मिलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बीपीएससी ने क्या कहा, जो तर्क दिया कि शारीरिक रूप से आरा में थे, मानसिक रूप से पटना में थे, इसलिए पटना में वो शामिल हुए।
हम्म।
अब बताइए उस एक नंबर के चलते कितना लोग बाहर हुए होंगे, हजारों लोग बाहर हुए।
हम्म।
लेकिन उसको जो अभ्यर्थियों के साथ अन्याय हुआ उसका दोषी कौन? उम्र समाप्त हो गई, आगे परीक्षा के लिए फॉर्म नहीं भर सकते, या जिनकी उम्र है भी वो भी तो रेस से पहले ही बाहर हो गए। तो सत्तरवीं बीपीएससी में भी मुझे ये डर लग रहा है कि आंसर के नाम पर भी खेल हो सकता है, कुछ क्वेश्चन का आंसर जानबूझकर गलत दिया जा सकता है ताकि मेरिट वाले पीटी से ही बाहर हो जाए।
हम्म। तो नवंबर में एग्ज़ाम की तारीख आ चुकी है, पर्सेंटाइल का मुद्दा आप लोगों ने उठा दिया है, आयोग ने अभी स्पष्ट नहीं किया है कि वो दो शिफ्ट में ही लेगा या एक शिफ्ट में, उसने कहा है कि दो शिफ्ट में भी ली जा सकती है। तो आप लोग क्या करेंगे अब आगे का क्या है?
देखिए, आयोग जानबूझकर अभ्यर्थियों को गुमराह कर रही है और कंफ्यूजन में रख रही है ताकि अभ्यर्थी न तो आंदोलन करे न तो विरोध करे, सो यही उधेड़बुन में रह जाए कि क्या होने वाला है।
हम्म। हम्म। क्या होगा? हम्म।
तो ये नहीं चलेगा खेल। बीपीएससी स्पष्ट करे कि वो चाहती क्या है, एक शिफ्ट में परीक्षा या दो शिफ्ट में परीक्षा या दस शिफ्ट में परीक्षा।
हम्म।
आप स्पष्ट तो पहले कीजिए कि आप क्या करना चाहते हैं।
हम्म।
हमारी तो मांग है कि एक शिफ्ट में परीक्षा हो, एक शिफ्ट में, और सभी को एक सौ पचास क्वेश्चन आप पूछते तो एक सौ पचास क्वेश्चन सभी को एक समान क्वेश्चन हो, क्वेश्चन अलग अलग नहीं हो और एक शिफ्ट में परीक्षा हो, हम तो ये कह रहे हैं।
हम्म।
लेकिन बीपीएससी क्या करना चाहती है स्पष्ट करे, ये गुमराह ना करे स्टूडेंट्स को।
जैसे जैसे बीपीएससी का कहना है कि ज़्यादा संख्या में अगर अभ्यर्थी आ गए तो दो शिफ्ट में।
तो कितना ज़्यादा संख्या इनके लिए, कौन सी बड़ी संख्या है? पचास लाख, बीस लाख, छः लाख, चार लाख, कितना, कौन सी इनके लिए बड़ी संख्या, ये भी तो बताना चाहिए नोटिफिकेशन में।
हम्म।
दो हज़ार बाईस में आपको छः लाख संख्या ज़्यादा लग गया, छः लाख ही संख्या ज़्यादा थी, अभी कह रहे हैं पंद्रह लाख संख्या ज़्यादा होगी, बारह लाख ज़्यादा होगी।
हम्म।
अगर आप दस लाख, सात लाख, आठ लाख, नौ लाख स्टूडेंट्स का परीक्षा नहीं ले सकते एक शिफ्ट में, तो माफ़ कीजिए हुजूर, आप उस पद पे बने के लायक नहीं है, रहने के लायक नहीं, आप इस्तीफा दे के चल जाइए। किस काम का तब फिर संवैधानिक संस्था बीपीएससी, जब आप दस लाख स्टूडेंट्स का एक शिफ्ट में परीक्षा नहीं पूरे बिहार में ले सकते, तो आपकी, आपकी क्षमता पता चलता है कि आप किस कैटेगरी में आते हैं, तो आप छोड़ दीजिए, ऐसे पद पे मत रहिए।
क्या कीजिएगा आगे की रणनीति क्या है?
यूपीएससी पूरे देश में परीक्षा आयोजित करवाती है, कैसे सही से हो जाता है। बीपीएससी टीआरई वन, टीआरई टू हुआ, कितना शिफ्ट में हुआ, मतलब अलग अलग क्लास का परीक्षा, अलग अलग क्लास की परीक्षा हुई ना, कहाँ कुछ एग्जाम में तो कुछ ऐसा नहीं ला आया सामने, रिजल्ट में भले, और उसके बाद काउंसलिंग में आई बातें, बहुत सारी बातें सामने, लेकिन एग्जाम में तो कहीं आपको नहीं कराने में दिक्कत हुई।
हम्म। हम्म।
बीपीएससी को तो कोई दिक्कत नहीं लगा एग्जाम कंडक्ट कराने में, फिर अभी क्यों दिक्कत हो रहा है? तो ये सिर्फ और सिर्फ धांधली सेटिंग का नया रास्ता ये लोग ढूंढे हैं, ताकि योग्य अभ्यर्थियों को बाहर कर दे और जिसका पैरवी रहे, पैसा रहे, वो पास करे। पीटी से ही खेल। मेंस में देखिए, मेंस में यही बीपीएससी सड़सठवीं पेपर लीक का जांच हुआ तो आया ना बात सामने कि मेंस की कॉपियां बाहर ले जाकर लिखवाई जाती है, वो एम आर सीट बाहर ले जाकर रंगवाया गया पीटी का। तो उस बीपीएससी पे कैसे भरोसा कर ले हम लोग? दो सौ सत्तर लोग जो टीआरई थ्री पेपर लीक में संलिप्त पाए गए थे, हजारीबाग से अरेस्ट हुए, उनको अभी तक, उन लोगों को अभी तक बीपीएससी ने प्रतिबंधित नहीं किया। तो उस बीपीएससी पे कैसे भरोसा करे? जब टीआरई थ्री का पेपर लीक हुआ उस समय हम, हम लोग पर देखिए अखबार में, टीवी चैनल पे चला कि बीपीएससी के एक अधिकारी ने पेन ड्राइव का क्वेश्चन का पेन ड्राइव का कोड बताया। आज तक उस अधिकारी का नाम नहीं बाहर आया, आज तक उस अधिकारी पे कार्रवाई नहीं हुई। उस बीपीएससी पे हम कैसे भरोसा कर लें?
तो क्या करना है आगे अब?
आगे बीपीएससी स्पष्ट करे कि वो क्या करना चाहती है, नहीं तो हम लोग फिर आंदोलन करेंगे, जबरदस्त आंदोलन होगा, पूरे बिहार में होगा, दिल्ली में भी होगा।
हम्म।
हम लोग चुप बैठने वाले नहीं, अभ्यर्थियों के साथ अन्याय कर हो हम चुप रहिए नहीं संभव है। हमने बिहार स्टूडेंट यूनियन कल ही बनाया है और स्टूडेंट के हित के लिए बनाया है।
हम्म।
पार्टी पॉलिटिक्स जाति धर्म से ऊपर उठकर स्टूडेंट्स के लिए लड़ना है, उसी उद्देश्य से बिहार स्टूडेंट यूनियन का गठन कल हुआ है। और सत्रह नवंबर का जो उन्होंने डेट दिया पीटी का, सोलह से उन्नीस नवंबर उत्तराखंड पीसीएस मेंस की परीक्षा है, जिसका डेट पहले से घोषित है परीक्षा कैलेंडर, शायद मार्च या अप्रैल में ही आ गया था।
हम्म।
और इधर भी हाल फिलहाल एक महीना पहले शायद जारी हुआ और परीक्षा कैलेंडर उसका पहले से जारी था। तो बीपीएससी को चाहिए कि कोई एग्जाम डेट आप घोषित कर रहे हैं तो पहले देख लीजिए कि कम से कम जैसे सिविल सेवा का आप परीक्षा ले रहे हैं तो सिविल सेवा की परीक्षा कहीं तो और है नहीं, इसका भी देख लीजिए ना, कहीं और उस डेट में परीक्षा नहीं होनी चाहिए सिविल सेवा की। तो हम बीपीएससी से ये भी कहेंगे कि सत्रह नवंबर को नहीं लेकर आप सोलह से उन्नीस नवंबर जो उत्तराखंड मेंस की परीक्षा है तो उसके बाद आप परीक्षा लीजिए, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो मेंस देने वाले हैं, हमारे पास भी फोन आया है, तो आप सत्रह नवंबर के बाद लीजिए, यानी उन्नीस नवंबर के बाद आप एग्जाम लीजिए।
अच्छा, ए, एक और खबर निकल कर सामने आई, आपका सोशल मीडिया पोस्ट में देख रहा था, आपने लिखा कि बीपीएससी आपका ट्विटर हैंडल बंद कराने के लिए साइबर थाने पहुंच गई।
हाँ, ये ये तो बहुत ही आश्चर्यजनक बात है कि भाई ट्विटर जो मेरा है सोशल साइट्स, ट्विटर जिसको X भी बोलते हैं, उस पर हमने तो कुछ ऐसा आपत्तिजनक या कुछ भड़काऊ बात नहीं बोला ना लिखा, तो ट्विटर अकाउंट बंद कराने के लिए साइबर थाना में आवेदन दिया बीपीएससी ने।
बीपीएससी ने दिया है।
हाँ, बीपीएससी ने, और उसमें क्या आरोप लगाया है कि Dilip कुमार लाखों अभ्यर्थियों को गुमराह कर रहे हैं, भविष्य से खिलवाड़ कर रहे हैं और शिक्षक भर्ती को लेकर अफवाह फैलाया जा रहा है, मतलब भ्रामक भ्रामक दुष्प्रचार कर रहे हैं, इसका ट्विटर अकाउंट ब्लॉक किया जाए और कार्रवाई की जाए।
हम्म। अच्छा। हम्म।
अब बताइए हमने कौन सी गलत बात कर दी? हमने T R E one, T R E two में जितने भी सिलेक्ट हुए हैं, शिक्षक बने हैं, हम सरकार से वो भी मांग कर रहे हैं, नीतीश कुमार जी से मांग कर रहे हैं। कई वीडियो हमारा है कि हम नीतीश कुमार जी से मांग करें कि T R E one, T R E two में जितने भी चयनित हुए हैं, शिक्षक बने हैं, उन सब की एक बार फिर से बायोमेट्रिक जांच हो, दिव्यांगता की जांच मेडिकल टीम गठित करके किया जाए, दिव्यांग सर्टिफिकेट की जांच हो, जहां से इन्होंने बनाया वहां जाके इन्वेस्टिगेशन हो कि सही से वहां बना भी है या कि फर्जी कहीं अपने से बना के उस हॉस्पिटल का नाम दे दिया, क्या किया नहीं किया, तो इसकी जांच हो। डोमिसाइल, जाति प्रमाण पत्र, शैक्षणिक प्रशैक्षणिक पात्रता से संबंधित सभी सर्टिफिकेट की जांच एक बार फिर से की जाए। तो इसमें कौन सी गलत बात हमने कर दिया, कौन सा हमने अफवाह फैला दिया भाई? और जो फर्जी तरीके से गए हैं या फर्जी डॉक्यूमेंट्स लगा कर गए उन सबको बाहर किया जाए, जो भी दोषी है उस पर कार्रवाई की जाए। तो इसमें इसमें हमने कौन सा गलत काम कर दिया या कौन सा अफवाह फैला दिया? अभी तो हजारों लोग आया है ना, हर एक लगभग कई जिलों से आप कह लीजिए जिला शिक्षा पदाधिकारियों, ये प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों का ऑफिशियल लेटर जारी हुआ है जिसमें उन्होंने दिखाया है कि शिक्षक के पास कौन सा डॉक्यूमेंट्स कमी है, सीटेट में फेल है और वो शिक्षक बना हुआ है, वेतन उठा रहा है। ये तो सरकार के अधिकारी ही लेटर जारी कर रहे हैं और यही चीज हम बोल रहे हैं। तो बीपीएससी ट्विटर अकाउंट बंद करवाने के लिए साइबर थाना में आवेदन दे रही है, तो दीजिए ना, हमको डर है। ट्विटर अकाउंट बंद करवाना है कर दीजिए, हमको जेल भेजवाना है भेज दीजिए, हम डरने वाले नहीं हैं। पंद्रह दिन जेल में रह के आए हैं, हम क्यों डरेंगे? हम सच्चाई के रास्ते पर चल रहे हैं, ईमानदारी से काम कर रहे हैं। हम भारत के संविधान पे भरोसा करते हैं, न्यायालय पे, कोर्ट पे भरोसा है, हमको कानून पे भरोसा है, बीपीएससी पे भरोसा नहीं है। तो ये बीपीएससी के ये जो धमकियों से हम डरने वाले नहीं हैं। और आखिर बीपीएससी को क्या दिक्कत हुई? टीआरई थ्री में भी हम लोग मांग कर रहे हैं कि रिजल्ट से पहले काउंसलिंग करवाया जाए। तो क्या बीपीएससी असल दिक्कत यहाँ है कि टीआरई थ्री में और सत्तरवीं बीपीएससी में बड़ा खेल करना है, इसलिए उससे पहले Dilip कुमार के ट्विटर अकाउंट को बंद करवा दो, Dilip कुमार की आवाज़ को बंद करवा दो। तो ये बंद होने वाली आवाज़ नहीं है, कुछ भी कर लीजिए, हमारी आवाज़ को बंद नहीं कर पाइएगा।
तो बहुत बहुत धन्यवाद Dilip हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी धन्यवाद।
तो देखिए, सत्तरवीं बीपीएससी जो कि बिहार में सिविल सर्विस की सबसे बड़ी बहाली है, लगभग 2000 के आसपास पदों पर, लेकिन साथ ही नोटिफिकेशन जारी हुआ तो विवाद भी खड़ा हो गया है। आयोग ने इसमें कहा है कि वो हो सकता है कि दो शिफ्ट में भी परीक्षा ले, ऐसे में फिर पर्सेंटाइल का मुद्दा उठेगा और इसके पहले भी ये उठ चुका है, जहां पर मामला काफ़ी ज़्यादा गर्म हुआ था। लेकिन एक बार फिर से क्या बीपीएससी जो सिविल सेवा की परीक्षा है उसमें पर्सेंटाइल लागू करने जा रही है, अभ्यर्थियों के अंदर असमंजस बना हुआ है। अब देखना है बीपीएससी इस पर क्या स्पष्टीकरण देती है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।